Your enthusiasm is contagious, यानी आपका जो जोश है, आपका जो उत्साह है, वो कंटेजियस है, वो फैलता है। मिसाल के तौर पर आपने देखा होगा कि बहुत से लोग सिगरेट बहुत जल्दी छोड़ देते हैं, लेकिन उतनी ही जल्दी पीना भी शुरू कर देते हैं। तो अगर आपके ऑफिस में कोई इंसान कहे कि भाई मैंने सिगरेट छोड़ दी, ठीक है, अब छोड़ दी उसने, अब क्या हुआ है, कुछ दिन तक छोड़ी, फिर बारिश होने लगी, शाम हो गई, ठंडी ठंडी हवाएं चलने लगी, अब मौसम चेंज हुआ, तो जो सिगरेट छोड़ी थी वो दोबारा शुरू हो जाती है। होता है कि नहीं ऐसा? हो जाता है। तो जितनी जल्दी सिगरेट छूटती है उतनी जल्दी दोबारा शुरू भी हो जाती है। तो अगर आपके ऑफिस में किसी ने अनाउंस किया और कहा कि मैंने सिगरेट छोड़ दी, तो आप क्या करिए, आप उसको मुबारकबाद देना शुरू करिए, माशाअल्लाह बहुत बहुत मुबारक हो, आपने सिगरेट छोड़ दी, और आप ऐलान कर दीजिए पूरे ऑफिस में, सारे लोगों को इत्तला करिए, अरे माशाअल्लाह फलां हमारे भाई ने माशाअल्लाह बहुत बड़ा चेंज लाया है अपनी जिंदगी के अंदर, उसने सिगरेट छोड़ दी। आप उसको गिफ्ट दे दीजिए, एक पार्टी ऑर्गेनाइज कर लीजिए ऑफिस के अंदर कि फलां शख्स ने सिगरेट छोड़ी है, इसके ऊपर आज पूरे ऑफिस में पार्टी है। <laughs> तो reward people for small change, थोड़ा भी वो पॉजिटिव चेंज ला रहे हैं उनको रिवॉर्ड कर दिया। अब सारे ऑफिस वालों में ऐलान हो गया कि इन्होंने सिगरेट छोड़ दिए। अब ये इंसान जो होगा ये कम से कम दो बार तो सोचेगा दोबारा शुरू करने के लिए, सोचेगा कि नहीं बताइए आप? क्योंकि अब आपने क्या करा है, your enthusiasm is contagious, यानी आपका जो जोश था उस जोश को आपने अपने उत्साह को पूरे ऑफिस में फैला दिया, सबको इत्तला कर दी, ऐलान कर दिया ऑफिस में। हालांकि उसने सिर्फ आपसे शेयर किया था कि मैंने आज सिगरेट छोड़ दिए, और शायद उसका ये जहन भी नहीं बना होगा कि मैं पूरी जिंदगी छोड़ दूंगा। <laughs> लेकिन अब आपने जैसे ही देखा कि उसने कुछ पॉजिटिव चेंज लाया है अपनी लाइफ के अंदर, आपने उसे ऐलान कर दिया, आपने सारे ऑफिस वालों को बता दिया, आपने पिज्ज़ा पार्टी कर दी ऑफिस के अंदर क्योंकि फलां शख्स ने सिगरेट छोड़ दिए। अब वो ऑफिस में दोबारा सिगरेट पीने से पहले कई बार सोचेगा इंशाल्लाह।